पिछले 16 सालों से बिहार की सत्ता पर नीतीश कुमार काबिज है, लेकिन विगत कुछ सालों से बात कर ली जाए तो बिहार में मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड होता है। इस पूरे मामले को लेके जब जांच होती है तो ब्रजेश ठाकुर आरोपी होता है और लगातार ब्रजेश ठाकुर को उम्र कैद की सजा मिली थी। लेकिन एक बार फिर पटना का गायघाट ShelterHome जो है वो सुर्खियों में। पीड़िता ने वहां की सुपरिटेंडेंट वंदना गुप्ता पर गंभीर आरोप लगाए और सीधे तौर पे कहा कि वंदना गुप्ता अपना सत्ता के आड़ में बच्चियों से जिस्म फरोशी का धंधा करवाती थी। इस पूरे मामले को लेके पीड़िता जब एफआईआर दर्ज करवाने जाती है तो तमाम थानों के तरफ से दौड़ाया जाता और इस पूरे मामले में समाज कल्याण विभाग की ओर से क्लीन चिट जारी कर दिया जाता है। लेकिन इस पूरे गंभीर मामले को लेके कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया था और इस पूरे मामले को लेके 11 तारीख को सुनवाई भी होगी। जो जज साहब हैं पीड़िता अपनी बातों को बताने का काम करेंगे। इस पूरे घटनाक्रम में कितना गंभीर मामला और जब इस तरह का मामला आता है तो आखिर क्या कुछ आगे सुनवाई के बाद होती है, तमाम मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ पूर्व एडिशनल एडवोकेट ऑफ जनरल और हाई कोर्ट के वरीय अधिवक्ता हमारे साथ सर हैं, अशोक चौधरी जी हैं। सर, लगातार अगर कानून की बात कर ली जाए, इस तरह के जब मामले आते हैं आपके पास तो आपने काफ़ी करीब से देखा होगा, कानून के अच्छे जानकार भी आप रहे। जो ये पूरा मामला हुआ, जिस प्रकार से ShelterHome के सुपरिटेंडेंट वंदना गुप्ता पे जो आरोप पीड़िता ने लगाए, एफआईआर दर्ज नहीं किया गया, समाज कल्याण विभाग की तरफ से क्लीन चिट दे दिया गया, अब कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया, कितना गंभीर मामला है और जब इस तरह का मामला आता है तो किस प्रकार से सुनवाई होती है और अगर आरोप साबित हो जाते हैं जिन पे आरोप लगाया गया पीड़िता के तरफ से, किन किन धाराओं, आईपीसी की धाराओं में एफआईआर दर्ज होता है और किस तरह की सजा मिल सकती है?
देखिए, एज एन एडवोकेट तो हम यही बोलेंगे कि हम अभी कोई पेपर्स देखे नहीं हैं। जो भी न्यूज़ हमें मिल रहा है वो है थ्रू न्यूज़पेपर, प्रिंट मीडिया और विजुअल मीडिया जो है टीवी में जो आता है उसके थ्रू रिपोर्ट मिल रहा है। हमने कागज़ का कोई अध्ययन नहीं किया है और जैसा बात निकल के आ रहा है और उसमें तो ये क्लियर कट केस है कि ये थ्री सेवेंटी सिक्स ये सब भी आ जाएगा, क्योंकि जो भी काम हुआ है किसी के अगेंस्ट में हुआ है, किसी के विल के अगेंस्ट में हुआ है, इट कोई कंसेंट से नहीं होता था। तो जो भी होता है एक बहुत ही सीरियस धारा इंडियन पेनल कोड का अट्रैक्ट करता है ये। और दूसरी बात है कि हम लोगों के सीआरपीसी में भी धारा एक सौ छप्पन है जो कहता है कि इस तरह का कॉग्निजेबल ऑफेंस अगर रिपोर्ट अगर आपको मिलती है लिखित, या अगर आप खुद सुनते हैं कि कहीं कॉग्निजेबल ऑफेंस की आ, आ, हुई है, तो आपका ये धर्म बनता है, आपका ये ड्यूटी बनता है, जिसको अपेक्स कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी बहुत डिसीजन में, एक प्रकाश सिंह का डिसीजन आया था जिसमें किया है कि कॉग्निजेबल ऑफेंस अगर मेकआउट होता है बाय एनी सॉर्ट ऑफ आपको इंफॉर्मेशन मिलने से, चाहे लिखित इंफॉर्मेशन या आपको खुद का नॉलेज होने से, अगर ये इंफॉर्मेशन मिलता है तो आप ड्यूटी बाउंड हैं एफआईआर इंस्टीट्यूट करने के लिए, क्योंकि उसको इन्वेस्टिगेट करना है। और कोई चीज़ को अगर इन्वेस्टिगेट करना है तो एफआईआर का filing and registration is must, because that particular FIR gives you the area to investigate the things. हाँ, इन्वेस्टिगेशन दो तरीके का होता है, प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन जो एफआईआर होने के पहले होता है, और पोस्ट इन्वेस्टिगेशन जो एफआईआर होने के बाद होता है। तो यहाँ तो ऐसा केस बनता है कि जिसमें कि पुलिस को स्वतः संज्ञान लेना चाहिए और, और उसका प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन करके जो भी आरोपित हैं, जिसका नाम लिया जा रहा है इनमेट्स के द्वारा। अब आज तो मैं ये भी सुना हूं कि वंदना गुप्ता के बात को कोई उसी रिमांड होम की इनमेट जो हैं उन्होंने सामने आकर के समर्थन किया है कि बिल्कुल सही बोल रही है, और ये सही अगर बोल रही है तो सही बोले हैं कि वो जो मुजफ्फरपुर वाला रिमांड होम केस था ये बिल्कुल उसी ढर्रे पर है, तो उसके तो एक्यूज अभी तक जेल में हैं। तो सवाल ये है कि आपको तो इन, बिल्कुल एफआईआर करना ही चाहिए था, और इस मामले को, मामले के लिए पीआईएल दर्ज हुआ है हाई कोर्ट में, ये भी एक आश्चर्यचकित करने वाली बात है, क्योंकि ऐसे मामले में तो आपको तुरंत संज्ञान लेकर के जितनी जल्दी त्वरित आपको रेमेडी देना है, रेमेडी कहने का मतलब कि इन्वेस्टिगेशन करना है, ये तो जल्दी करना है। इसके लिए आप वेट नहीं कीजिएगा हाई कोर्ट के ऑर्डर को या किसी के ऑर्डर को, क्योंकि आपका वेट करना ही ये, ये इंडिकेट करता है कि आप किसी को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। स्वतंत्र देश में, स्वतंत्र भारत में हम लोग इस तरह के मामलों को और ज़्यादा संज्ञान से और ज़्यादा संगीन रूप से उसकी इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, और जो भी है इन्वेस्टिगेशन में प्रोसीड करेगा वो कल्मिनेट करेगा चार्जशीट में, जिसके जिसके खिलाफ है जो इन्वेस्टिगेशन में आएगा उन लोगों पर सजा होगा।
लेकिन एक चीज़ है सर, जिस प्रकार से पीड़िता ने तमाम जो बातों को, तथ्यों को रखने का काम किया, जिस प्रकार से काफ़ी गंभीर भी अपराध है, थाना इस थाने से उस थाना दौड़ाया गया, डीएम साहब बात नहीं सुने, तो जब ये पूरा सुनवाई होगा, जब तमाम चीज़ों को बताया जाएगा और सुनवाई के बाद जज साहब के तरफ से जो भी आदेश आएगा, तो जिन लोगों ने लापरवाही बरती है, जिन लोगों ने अपना काम नहीं निभाया, वो थाना प्रभारी हो या डीएम हो, उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है क्या?
होनी तो बिल्कुल चाहिए। और चूंकि अभी ये मामला हाई कोर्ट में सब जुडिस है, एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन केस में जो हम लोग अक्सर में हम न्यूज़पेपर के थ्रू पढ़ने में आया है, उसमें सरकार को समय दिया गया है कि क्या ऐसा बात है, कौन-कौन हैं उसमें और कौन-कौन ऐसे आदमी इन्वॉल्व हैं जो रिलक्टेंट हैं एफआईआर दर्ज कराने के लिए, उन सब पर होना चाहिए कार्रवाई, क्योंकि that amounts to, अगर कोई रिलक्टेंट हैं एफआईआर फाइल करने में तो that means कि you are scuttling the investigation deliberately, जो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, खासकर इस डेमोक्रेटिक कंट्री में बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, क्योंकि समाज को ये ज्ञान मिलना और ये ज्ञान होना उसका अपना राइट है। किसी भी बात का ज्ञान सारे जगह फैलाना ये उनका राइट है, समाज का राइट है, ये जानने के लिए कि क्या एक्चुअल बात हुआ है और क्या उसके अंदर में तथ्य है।
लेकिन एक चीज़ है सर, एक चीज़ हम समझना चाहेंगे कि जब इस पूरे मामले को लेके जो थाना दौड़ाया गया, एफआईआर अभी तक नहीं किया गया,
नहीं, आज तो जैसा कि हम पढ़े पढ़ने में आया है अखबार में, या हम शायद इसमें टेलीविज़न पे देखें, आज ही हम देखे हैं कि किसी दूसरे इनमेट ने वंदना गुप्ता के बातों को सपोर्ट करते हुए एक एफआईआर दर्ज करवाया है। अब क्या बात है ये हम नहीं जानते हैं, हम सिर्फ इतना ही सुने हैं आज न्यूज़ पे, what you call TV पे।
सर किस तरह की सजा हो सकती है? अगर
नहीं, किस तरह की सज़ा होती है ये हमारी बात नहीं है। सज़ा बहुत उसका रेंज होता है सज़ा देने का।
धाराओं के तहत किस तरह की सजा,
लाइफ हाँ तो लाइफ इम्प्रिजनमेंट का सज़ा है इसमें मैक्सिमम।
फांसी भी हो सकती है,
फांसी भी हो, फांसी तो इसमें नहीं होगा, उम्र कैद लाइफ इम्प्रिजनमेंट है, विथ रिगरस लाइफ इम्प्रिजनमेंट है इसमें।
उम्र कैद हो सकती
और अगर आपकी बात अगर किसी पर्टिकुलर आदमी पर इन्वेस्टिगेशन के दौरान ऐसी बात आती है कि वो उसमें बार बार इंडल्ज किया है, उस लड़कियों को एक्सप्लॉइट किया है और उससे गलत गलत काम कुकृत्य करवाया है, किसी ये क्या कहते हैं, किसी धोखे से या कोएर्शन से, तब उसको उसका उसकी सज़ा है।
सर एक चीज़ और है, जब इस तरह का मामला होता है, काफ़ी गंभीर मामला, अगर 18 साल की नीचे वाली बच्चियां होंगी, अगर उनके साथ भी इस तरह का कुकृत्य करवाया गया होगा तो पॉक्सो एक्ट लग सकता है।
हाँ, क्यों नहीं लग सकता है, बिल्कुल लग सकता है। ये तो चाइल्ड केयर का जो है पॉक्सो एक्ट में बिल्कुल लग सकता है। अगर वो नाबालिग है और उसके साथ अगर ऐसा हुआ है तो उसको तो सामने आकर के बोलना पड़ेगा ये बात कहने के लिए कि हाँ मेरे साथ हुआ है, हम नाबालिग हैं। और प्रिवेंशन ऑफ जो चाइल्ड अब्यूज़ होता है, पॉक्सो एक्ट जिसकी बातें आप कर रहे हैं, उसमें ये सब कोई ये सब की धारा लगी हुई है।
देखिए, सीधे तौर पे हमारे साथ पटना हाई कोर्ट के वरीय अधिवक्ता थे अशोक चौधरी जी, जो तमाम चीज़ों की जानकारी दे रहे थे कि काफ़ी गंभीर मामला है, कोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया है और आने वाले समय में सुनवाई के बाद क्या-क्या कानूनी प्रक्रिया वो तो देखने को मिलेगी। कैमरामैन अजय के साथ रोहित, NBC 24 Patna.